आज बताऊंगा बेडिये को सिगमा क्यूं कहा जाता है और मुझे बेडिये क्यूं पसंध है एंड बेडिये को गुलाम क्यूं नहीं बना सकते हैं इस वीडियो से आपको सारे क्वेस्चन का एनसर मिल जाएगा देखिए इस फोटो को इस पिक्चर मैं भेडिये पांच ग्रुप में बटे हुए हैं पहले ग्रुप में बूरे और बीमार भेडिये हैं ताकि कोई हमला हो तो यही मारे जाए दूसरे ग्रुप में सबसे खतरनाक और ताकवर भेडिये हैं जो पीछे तीसरे ग्रूप में जिसमें बच्चे और फीमेल्स हैं, उनकी रखवाली कर सके, क्योंकि वो ग्रूप के फ्यूचर है, और इसलिए चौथे ग्रूप में भी वही दूसरे ग्रूप वाले ताकवर बेडिये हैं, और आखिर में आकेला ग्रूप का लीडर यानी सि जेर भलाई, ताकतवर हो, लेकिन भेडिये कभी सरकस में नाचते नहीं हैं, इसलिए मुझे भेडिया पसंद है, आप करो कमेंट आपको वो शेर बनना है जो नाचता है या भेडिया जो किसी की गुलामी नहीं करता, और आपको डार्क साइकलोजी में मास्टर बनना है तो मुझे फालो करें